Hello my lovely students, welcome back to my youtube channel ScienceByDeeba. In this video I will discuss oogenesis. अगर आप अपनी स्क्रीन पर मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो फटाफट जाकर इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना एंड बेल आइकन को हिट कर देना ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ तो आप तक टाइमली नोटिफिकेशन आता रहे। चलिए विदाउट वेस्टिंग लेट्स स्टार्ट। देखो यहाँ पर हम लोग oogenesis को डिस्कस करेंगे, पर इससे प्रीवियस वाली वीडियो में मैंने स्पर्मेटोजेनेसिस को डिस्कस किया था। आप पहले उसको देख लीजिए, उसके बाद oogenesis को समझना बहुत ही इजी हो जाएगा। चलो अब हम लोग फटाफट बताते हैं oogenesis होता क्या है। oogenesis का मतलब क्या है? फॉर्मेशन ऑफ ओवम और एग, एग का फॉर्मेशन होना। देखो जब फीमेल के अंदर एग बनता है तो उस प्रोसेस को हम लोग oogenesis कहते हैं। क्या कहते हैं? oogenesis. ठीक है, देखो ये स्टार्ट कहाँ से होता है? ये स्टार्ट होता है एम्ब्रियोनिक स्टेज से। ठीक है, जबकि देखो जो एग बनता है, फीमेल्स में बात हो रही है, इनके अंदर जो oogenesis होता है तो वो एम्ब्रियोनिक स्टेज से ही स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, जब ये फीटस बनती है जब से ही स्टार्ट हो जाता है, फीटस के टाइम से बता रहे हैं, तो oogenesis की प्रोसेस वहाँ पे स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, जैसे आ, हम हमने क्या पढ़ा था ह्यूमन मेल्स में, उनके अंदर क्या होता था, प्यूबर्टी पर जब वो आते थे, जो ह्यूमन मेल्स थे जब प्यूबर्टी पर आते थे तब वो स्पर्मेटोजेनेसिस करके स्पर्म बनाते थे। लेकिन फीमेल्स में एग बनने की प्रोसेस उनके एम्ब्रियोनिक स्टेज से ही स्टार्ट हो जाती है, लाइक जब वो फीटस होती हैं। ठीक है, और इसमें हम लोग क्या कह सकते हैं, इसमें मिलियंस मिलियंस ऑफ oogonia, इसमें मिलियंस ऑफ oogonia प्रेजेंट होते हैं इन ईच एवरी। जो फीमेल होती है उनके अंदर दो ओवरी होती है, तो दोनों ओवरीज में, हर ओवरी में मिलियंस ऑफ oogonia प्रेजेंट होते हैं। ये बात क्लियर हो गई। अब आप क्वेश्चन करोगे मैम व्हाट इज oogonia, ये oogonia क्या होता है? ठीक है, तो देखो जैसे स्पर्मेटोगोनिया से स्पर्म बनते थे, उसी तरीके से oogonia की हेल्प से आगे जाकर ओवम बनेगा। Now clear. देखो स्पर्मेटोगोनिया में हमारे कहाँ से थे, स्पर्मेटोगोनिया हमारे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर थी, जो टेस्टिस के अंदर थी। ठीक है, उसी तरह से हमारी oogonia होती है फीमेल की ओवरी के अंदर प्रेजेंट होती है और मिलियंस के अमाउंट में प्रेजेंट होती है। किस अमाउंट में होती है? मिलियंस के अमाउंट में। Now clear. अभी हम लोग इस थ्योरी पार्ट को बाद में पढ़ेंगे, पहले हम लोग समझेंगे जैसे हमेशा समझते हैं। ठीक है, उसके बाद इसको रीड आउट करेंगे तो ये इजी हो जाएगा आपके लिए पढ़ना। अब इसमें एक चीज़ आपको याद रखना है, जिस भी सेल से गैमीट बनेगा, जिस भी सेल से, वो हमेशा डिप्लाइड होगा। क्यों डिप्लाइड होगा? डिप्लाइड होने का रीज़न क्या होता है, वहाँ पर देखो मियोसिस होती है, तो मियोसिस क्या होता है, उसमें क्रोमोसोम के नंबर हाफ हो जाते हैं जब जाके वो हैप्लाइड सेल बनती है। और एक फीमेल और मेल के हैप्लाइड हैप्लाइड जो सेल्स होते हैं वो आपस में फ्यूज करते हैं, तब जाके एक डिप्लाइड बनता है। इसी तरह से जाइगोट बनता है हमेशा। ठीक है, तो इस वजह से ये याद रखना कि जब भी कोई भी सेल से गैमेट बनेगा वो डिप्लाइड होगा। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, oogonia, oogonium, सॉरी oogonia नहीं, oogonium, टू एन मतलब डिप्लाइड है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, आपको ये आ, देखते हुए चलना है कि ये जो oogonia में ये टू एन है, यहाँ पे माइटोसिस हुई, ठीक है। सबसे पहले माइटोसिस, और कहाँ से हो रही है, एम्ब्रियोनिक स्टेज से बात हो रही है। तो देखो ये आपका जो पहला वाला ये बनाया हुआ है, यहाँ पे देखो आपने टू एन लिया, ये एक oogonia का डायग्राम है, ठीक है, इसमें टू एन है, डिप्लाइड है, ठीक है। डिप्लाइड होने के बाद अब ये माइटोसिस हुआ। माइटोसिस का क्या मतलब था कि इससे दो सेल बन गए, ठीक है, लेकिन इनके क्रोमोसोम में कोई भी फर्क नहीं आएगा। देखो मियोसिस और माइटोसिस में फ़र्क क्या था, माइटोसिस जब हो रहा था तो वहाँ पर एक सेल से दो सेल बन रही थी और दोनों सेल में क्या हो रहा था, क्रोमोसोम के नंबर एज इट इज थे, बट एक सेल से दो सेल फॉर्म हो रही थी, ठीक है, उसमें क्रोमोसोम के नंबर में कोई फर्क नहीं आ रहा था। लेकिन जहाँ मियोसिस होती है वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पे meiosis one and meiosis two happen होगी। तो मियोसिस वन का मतलब हो जाता है कि एक सेल के दो सेल का बनना, लेकिन क्रोमोसोम्स का नंबर हाफ हो जाता है। लेकिन जैसे ही मियोसिस टू होती है तब क्या होता है कि उससे जो है दो सेल का और बनेगी, लेकिन अब क्रोमोसोम का नंबर जो था वही रहेगा, अब उसमें आधा और नहीं होगा, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी पड़ेगी, आपको आता होगा I am sure, but still मैंने उसको एक रिपीट कर दिया। अब देखो यहाँ पे क्या है, oogonium टू एन लिया, डिप्लाइड सेल थी, माइटोसिस हुआ, एम्ब्रियोनिक स्टेज से स्टार्ट हो गया। इसके बाद क्या बनेगा हमारा primary oocyte, ये भी हमारा डिप्लाइड होगा, ठीक है। ये कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ये हमारा स्टार्ट हुआ है एम्ब्रियोनिक स्टेज से, जहाँ पे मियोसिस वन हुई। लेकिन अब आपको यहाँ पे रुकना पड़ेगा, क्या होगा, आपने जब मियोसिस पढ़ा था तो मियोसिस में कितने फेजेस थे आपके, प्रोफेज थे, प्रोफेज वन कह देंगे, फिर metaphase one, then anaphase one, then telophase one, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होता था, फिर प्रोफेज टू, मेटाफेज टू, ठीक है, एनाफेज टू एंड टीलोफेज टू। तो इसका मतलब टोटल यहाँ पे कितने फेज आएंगे, एट फेज की बात हो रही है। तो लेकिन यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर जब आपने ये देखा ये एम्ब्रियोनिक स्टेज की बात हो रही थी तो primary oocyte बना था, एम्ब्रियोनिक स्टेज में मियोसिस वन हुआ, और यहाँ पर जो ये आपका प्रोफेज वन है यहीं पर ये जो प्रोसेस थी ये रुक जाएगी, यानी अरेस्टेड एट प्रोफेज वन। अब इसके आगे प्रोसेस बढ़ेगा ही नहीं, यहीं पर ये रुक जाएगा, ठीक है। अब रुक गया, अब क्या होगा, अब ये जो है primary oocyte जहाँ पे था वहीं पे रहेगा। तो अब यहाँ पर क्या होगा, जो primary oocyte है ये प्यूबर्टी स्टेज पे, ठीक है, आएगी, तो वहाँ पर मियोसिस वन कंप्लीट होगा। मियोसिस वन मतलब prophase one, metaphase one, anaphase one, telophase one, ये पूरा प्रोसेस आपका कंप्लीट होगा। बट यहाँ पर क्या होगा, अनइक्वल डिवीजन। अब अनइक्वल डिवीजन क्या होता है, देखो आगे हम समझाएंगे तो आपको समझ में आएगा। अनइक्वल डिवीजन में जैसे यहाँ पे आपने देखा कि ये टू एन टू एन आपके ये बने, ये दोनों बना, ठीक है। अब ये दोनों बनने के बाद जब यहाँ पर ये देखो एक अनइक्वल डिवीजन हुआ तो आपको ये वाला छोटा सा दिख रहा होगा और ये वाला बड़ा दिख रहा होगा। तो जो छोटा वाला सेल है ये पोलर बॉडी होगी इसकी, तो ये डिजनरेट कर जाएगा। कैसी बॉडी होगी? पोलर बॉडी, जिसकी वजह से ये डिजनरेट कर जाएगा। लेकिन ये जो बड़ा वाला है ये एज इट इज आगे प्रोसेस करेगा, ठीक है। अब फिर इसमें अनइक्वल डिवीजन होगा, जब अनइक्वल डिवीजन हुआ तो फिर देखो यहाँ पे पोलर बॉडी बनेगी जो डिजनरेट हो जाएगी, और जो बड़ा वाला होगा वही ओवम और एग होगा। और यहाँ पे जो secondary oocyte था, जो बड़ा सेल बना था उसे हम लोगों ने नाम क्या दिया था? secondary oocyte. क्या दिया था? secondary oocyte उसको नाम दे दिया था, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब इसके बाद क्या होगा? मियोसिस टू। अभी मियोसिस वन हो गया ना, अब मियोसिस टू की बात करते हैं। देखो इसमें क्या है, अब चलते हैं दोबारा ऊपर की तरफ फिर से देखते हैं हमने ऊपर क्या स्किप किया था। तो देखो हमने डिस्कस किया था कि हमारा जो oogonium है, इस oogonium की बात हो रही है, इसमें माइटोसिस करके primary oocyte बनाया हमने, ठीक है। यहाँ primary oocyte बना दिया था। अब primary oocyte शुरू तो हुआ था पर प्रोफेज वन पर ही यहाँ पर ये रुक गया था, ठीक है। तो उसके बाद वो प्यूबर्टी के बाद आगे का प्रोसेस करता है, लेकिन इस पूरे प्यूबर्टी के पीस तक इतना ही नहीं होता है, primary oocyte बनकर रुकता नहीं है। मतलब आपको ये लगा यहाँ पर ये रुक चुका है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अरेस्ट हो गया था एट प्रोफेज वन, यहाँ पे जो है रुक गया, लेकिन रुका नहीं था, ठीक है। प्यूबर्टी तक एज आ रही थी बट यहाँ पे भी कुछ काम हो रहा था। जो primary oocyte बनकर जो जो प्राइमरी यहाँ पे और कुछ भी प्रोसेस होते हैं एम्ब्रियोनिक स्टेज से प्यूबर्टी तक के, तो उसको देखते हैं। तो यहाँ पे जो primary oocyte था वो मियोसिस वन पर अटक गया था, इसके अराउंड एक सेल की लेयर आ जाती है। कैसी लेयर आएगी? देखो यहाँ बना है, यहाँ पे लिखा हुआ है, देखो मैंने ये डायग्राम बना लिया है। अब ये जो primary oocyte था उस वो जब अटका तो उसके अराउंड एक सेल की लेयर आ जाती है। इस सेल को हम लोग कहते हैं क्या है? ग्रैन्यूलोसा सेल कहते हैं। क्या कहते हैं? Granulosa cell. और इस पूरे स्ट्रक्चर को हम लोगों ने क्या कहा? Primary follicle. क्या कहा हम लोगों ने? प्राइमरी फॉलिकल कहा, ठीक है। ये क्लियर हो गया। अब अगर बात करें जो एम्ब्रियोनिक स्टेज थी वहाँ पे क्या हुआ, जो एम्ब्रियोनिक स्टेज के बाद जो प्यूबर्टी तक का सफ़र था, स्टेज थी, वो हमारे primary oocyte ही है। उसका नंबर जो क्या हो रहा था धीरे धीरे लेकिन डिक्रीज होता जा रहा था। हमने बात करी थी मिलियंस में, तो वो मिलियन से कहाँ तक आ गया, साठ हज़ार से अस्सी हज़ार तक आ गया। तो आ, मतलब कि जो प्राइमरी फॉलिकल होते हैं वहाँ पर मिलियन से साठ से अस्सी हज़ार तक के primary oocyte बचेंगे। कितने? साठ हजार से अस्सी हजार, ठीक है, यानी मिलियन से हजार तक के सफ़र हो गया। तो यहाँ पे ये जब हुआ, मेल प्यूबर्टी में आती है, प्यूबर्टी तक आती हैं, तब उनका इसके आगे का प्रोसेस स्टार्ट होता है। जो प्राइमरी फॉलिकल थे दोबारा डेवलप होंगे, इस प्राइमरी फॉलिकल की बात हो रही है, दोबारा डेवलप होगा, स्टार्ट होगा, मतलब जो ग्रैन्यूलोसा सेल्स होती हैं ये और लेयर बना लेती है। देखो एक और लेयर बना लिया तो सेकेंडरी फॉलिकल्स बनाएगी, ठीक है। तो फर्दर ये डिवाइड होती जाएगी, मतलब ये फर्दर जो है लेयरिंग करती जाती है। जब ये फर्दर लेयरिंग करती जाएगी तो ये हमारा जो है, मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है, दैट is tertiary follicle. अब ये टर्शरी फॉलिकल तक आ जाती है, फिर टर्शरी फॉलिकल कंप्लीट हो गया। बट अभी भी अगर हम बात करें तो ये जो पूरा प्रोसेस है ये हमारा प्राइमरी oocyte ही तो है। हम लोगों ने यहाँ पे पढ़ा primary follicle, secondary follicle, then आगे टर्शरी फॉलिकल। बट अभी हमें ये पता है ना, ये प्यूबर्टी से पहले की बात हो रही है, तो इसमें क्या हुआ, इसको हम लोगों ने देखा कि ये हमारा प्राइमरी oocyte ही है, यही है प्राइमरी oocyte की ही बात हो रही है, ठीक है। ये यहाँ के बीच का प्रोसेस हम बता रहे हैं कि इसमें और क्या क्या चल रहा है, अभी यहाँ तक तो आए ही नहीं है, ठीक है। देखो, और इसके बीच में एक कैविटी भी बन जाती है। कहाँ कैविटी बनी, देखो मैं यहाँ पर आपको दिखा देती हूँ। ये ये देखो, ये बा, बाहर वाली ये एक लेयर है और ये पिंक वाली एक लेयर है, तो पिंक और इसके बीच में देखो एक कैविटी बनी हुई है, this one, ठीक है। तो ये एक कैविटी बन जाती है, तो कैविटी के अंदर क्या होता है, फ्लूइड भरा होता है। क्या भरा होता है, फ्लूइड। तो जब इस कैविटी में फ्लूइड होता है, मतलब cavity filled fluid in tertiary follicle, उसको हम लोगों ने क्या कह दिया, उसको हम लोगों ने कहा, यहाँ पे लिख लेते हैं एंट्रम, एंट्रम, ठीक है, इसको हम लोगों ने कह दिया एंट्रम। I hope so आपको ये क्लियर हो रहा होगा। अब देखो जो प्राइमरी oocyte था अभी वही चल रहा है, ठीक है। प्राइमरी oocyte से आपका प्राइमरी फॉलिकल बना, प्राइमरी फॉलिकल से सेकेंडरी फॉलिकल, देन आपका टर्शरी फॉलिकल। अब टर्शरी फॉलिकल के बाद ये जो प्राइमरी oocyte है, जब एंट्रम इसमें आ जाता है, ये एंट्रम इसमें आ जाता है, तब प्राइमरी oocyte क्या करती है, मियोसिस वन को कंप्लीट करती है, यानी अपना अनइक्वल डिवीजन करती है, जिससे पोलर बॉडी बनती है और हमारा सेकेंडरी oocyte बनता है। अब यहाँ पर ये आ गया ना, अब देखो यहाँ पे सेकेंडरी oocyte बनेगा, हमारा सेकेंडरी oocyte बनता है। जब टर्शरी फॉलिकल के बाद जो फॉलिकल आता है उसके अंदर हमारा सेकेंडरी oocyte बनता है और एक कवरिंग आ जाती है, यानी प्रोटेक्टिव लेयर आ जाती है, ठीक है। तो उस प्रोटेक्टिव लेयर को हम लोगों ने क्या कहा, जोना पेल्यूसिडा, ठीक है। एक प्रोटेक्टिव लेयर आई तो उसको हम लोगों ने कह दिया जोना पेल्यूसिडा। और इनका काम क्या होता है इस जोना पेल्यूसिडा का, ये बहुत इंपॉर्टेंट काम करते हैं। इनका काम होता है जब फर्टिलाइजेशन होता है एग में तब ये लेयर इंश्योर करती हैं, तब एक ही मतलब एक ही स्पर्म फर्टिलाइज कर सके और कोई भी स्पर्म दोबारा आकर उसे फर्टिलाइजेशन ना कर सके, ठीक है। तो जब secondary oocyte के बाद जोना पेल्यूसिडा आ जाती है, यही होता है हमारा ओवम एंड एग, ठीक है। यही हमारा क्या बन गया, ओवम एंड एग। इस एग के अराउंड एक और लेयर आ जाती है, ठीक है, जो किसकी लेयर आएगी, ग्रैन्युलोसा सेल्स की, मतलब बहुत ज़्यादा मल्टी लेयर आ जाती है। देखो यहाँ पे एक ग्रैन्युलोसा सेल्स है, यहाँ पे और आ गई, यहाँ पे और आ गई, अब यहाँ पे देखो और भी ज़्यादा आ जाएगी, ठीक है। और बना देते हैं इसमें, इसमें और भी ज़्यादा लेयर्स आ जाएंगी इस तरीके से। ये ग्रैन्युलोसा सेल्स की बात हो रही है, ठीक है। तो इसमें यानी मल्टी लेयर और मोर लेयर आ जाती है। तो इसको हम लोगों ने क्या कहा, फॉलिकल, सॉरी इसको हम लोगों ने कहा ग्राफियन फॉलिकल, ठीक है। अब ग्राफियन फॉलिकल तक आके ये जो थमती नहीं है, अब इसमें और भी ज़्यादा टॉपिक है इसमें उस और पढ़ने के लिए, लेकिन अब क्या है कि वो हमारा नेक्स्ट टॉपिक का पार्ट हो जाएगा, that would be menstrual cycle, तो वो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा। तो यहाँ तक जो मैंने आपको समझाया ये आपको समझ में आया। चलो अब इसमें जो थ्योरी मैंने लिखी है उसको भी एक बार देख लेते हैं, ये तो आपका समझने के लिए हो गया, ठीक है। देखो लोकेशन क्या बताई, ओवरी, ये ओवरी में होता है, ठीक है। और इसमें स्टेजेस कौन सी थी, oogonia, ठीक है, primary oocyte, secondary oocyte, ovum, polar bodies. I hope so ये आपको पॉइंट क्लियर रहेंगे, ठीक है। देखो oogonia में क्या बताया था आपका, ये डिप्लॉइड स्टेम सेल्स थी जो डिवाइड हो रही थी माइटोटिकली, ठीक है, यही वाला पहला वाला पॉइंट है, यस। अब इसमें सेकेंडरी क्या है, primary oocyte होता है, ये भी डिप्लॉइड सेल था जो बिगन होता था मियोसिस वन में, मतलब बर्थ एंड मियोसिस वन में before birth and arrest in prophase one, यानी यहाँ मियोसिस वन स्टार्ट तो होता था बट वो कंप्लीट नहीं होता था क्योंकि वो प्रोफेज वन में ही अटक जाता था, ठीक है। secondary oocyte क्या हो रही थी, फॉर्म्ड हो रही थी आफ्टर मियोसिस वन, जब मियोसिस वन कंप्लीट हो जाता था, ड्यूरिंग प्यूबर्टी की बात हो रही थी, अरेस्ट इन मेटाफेज टू, तो यहाँ पे ये मेटाफेज टू में अटक जा रहा था, ठीक है। अब ओवम की बात करेंगे तो मैच्योर एक सेल फॉर्म हो रहे थे after meiosis two completed upon fertilization. अब यहाँ पे वो जो है फर्टिलाइजेशन के बाद कंप्लीट होता है। फिर पोलर बॉडीज क्या थी, पोलर बॉडीज बताई थी जो डिजनरेट हो जा रही थी, यानी ये बाय प्रोडक्ट होता है मियोसिस का, जो डिजनरेट हो रही थी इवेंचुअली, इनका कोई काम नहीं हो रहा था, ठीक है। अब हम लोग आगे देखते हैं इसमें हार्मोनल रेगुलेशन क्या है। इसमें एफ एस एच यानी एफ एस एच का फुल फॉर्म क्या था, Follicle stimulating hormone and L H luteinizing hormone. तो ये दोनों क्या आते हैं, फ्रॉम द पिट्यूटरी ग्लैंड से रेगुलेट होते हैं ओवेरियन साइकिल में, ठीक है। एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रॉन थे ये फ्रॉम द ओवरीज, ये ओवरीज से आते हैं और ये बहुत क्रूशियल पार्ट होते हैं किसमें, development and release the oocyte के लिए, ठीक है। अब इसके की डिफरेंस देख लेते हैं बिटवीन स्पर्मेटोजेनेसिस एंड oogenesis. अब आप यहाँ पर आता है, अगर आपने स्पर्मेटोजेनेसिस नहीं पढ़ा तो यहाँ पे आप की डिफरेंस नहीं निकाल पाओगे, ठीक है। देखो number of gamete produce, spermatogenesis की अगर हम बात करें तो इसमें क्या था, फोर स्पर्म सेल्स थे ईच प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट। तो आपके oogenesis में क्या था, वन ओवम था, up to three polar bodies from each primary oocyte, ठीक है। ड्यूरेशन की बात करें जो स्पर्मेटोजेनेसिस है और oogenesis है, तो स्पर्मेटोजेनेसिस में क्या हो रहा था, ये कंटिन्यूअस हो रही थी after puberty throughout the life, मतलब प्यूबर्टी के बाद ये थ्रू आउट द लाइफ होती ही रहती है। बट oogenesis की बात करें तो ये स्टार्ट तो होती है बर्थ से पहले, यानी कि एम्ब्रियोनिक स्टेज से, फिर जो है ये प्यूबर्टी तक पॉज हो जाती है, फिर ये प्रोसीड होती है और साइकिलिंग करती है अपने मेनोपॉज तक, ठीक है। जो टाइमिंग होता है मियोटिक डिवीजन का वो देखते हैं। स्पर्मेटोजेनेसिस में ये कंटिन्यूअस होती है विदाउट इंटरप्शन, इसमें कोई भी इंटरप्शन नहीं आएगा, ये कंटिन्यूएशन में रहेगी। जबकि oogenesis की अगर हम बात करें तो ये मियोसिस वन में स्टार्ट होती है at the stage of embryonic stage से और रिज्यूम होती है कहाँ तक, प्यूबर्टी तक। फिर मियोसिस टू कंप्लीट होता है, फिर उसमें फर्टिलाइजेशन होगा, ठीक है। अब इसके सिग्निफिकेंस देख लेते हैं। सिग्निफिकेंस में देखो जो जेनेटिक डाइवर्सिटी होगा, क्रोमोसोम नंबर मेंटेनेंस होगा, फर्टिलिटी एंड रिप्रोडक्टिव हेल्थ होगा। तो जनरेट जेनेटिक डाइवर्सिटी में क्या होता है, इसे मियोसिस को इंट्रोड्यूस कराया जाएगा जेनेटिक वेरिएशन के लिए, थ्रू किसके through recombination and independent assortment के थ्रू, ठीक है। क्रोमोसोम नंबर मेंटेनेंस में क्या होगा, ये प्रोड्यूस करता है हैप्लाइड गैमेट्स को और इंश्योर करता है जो डिप्लाइड क्रोमोसोम नंबर है वो स्टोर्ड हो पाए एट फर्टिलाइजेशन, ठीक है। और फर्टिलिटी एंड रिप्रोडक्टिव में क्या होगा, ये अंडरस्टैंड करेगा गैमेटोजेनेसिस, ठीक है। ये बहुत इसेंशियल होता है किसको एड्रेस करने के लिए, इश्यूज जो रिले किसे रिलेट करता है, फर्टिलिटी एंड डेवलपमेंटल बायोलॉजी में, ठीक है। अब इसके इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को हम लोग देख लेते हैं। इसमें एक मियोसिस था, एक हैप्लाइड था, डिप्लाइड था, एफएसएच था, एलएच था, स्पर्मियोजेनेसिस था। तो और फिर इसके बाद समरी हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो देखो मियोसिस में क्या होता है, मियोसिस इतनी बार मैं बता चुकी हूँ, आपको याद हो गया होगा। जो ये टाइप ऑफ सेल डिवीजन होता है जो कि रिड्यूस करता है क्रोमोसोम नंबर को हाफ करके, ठीक है। और ये रिजल्ट क्या देता है, फोर हैप्लाइड सेल्स को देगा, ठीक। हैप्लाइड क्या होता है, ये एक सेल होता है with one set of chromosome, इसमें एक सेट ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। डिप्लाइड में क्या होगा, टू सेट ऑफ क्रोमोसोम्स होंगे। और follicle stimulating hormone and luteinizing hormone, ये क्या होते हैं, ये कहाँ से आते हैं, पिट्यूटरी ग्लैंड से आते हैं। ये बहुत इसेंशियल होते हैं रेगुलेशन में एंड गैमेटोजेनेसिस में। गैमेटोजेनेसिस की अगर बात करेंगे तो दोनों आप अगर लॉन्ग क्वेश्चन आता है एक्सप्लेन गैमेटोजेनेसिस, तब आपको क्या करना होगा, आपको स्पर्मेटोजेनेसिस एंड oogenesis दोनों को डिस्क्राइब करना होगा। तो यहाँ पे देखो ये दोनों के रेगुलेशन में हो रहा है गैमेटोजेनेसिस। अब स्पर्मियोजेनेसिस क्या होता है, जो फाइनल स्टेज होती है स्पर्मेटोजेनेसिस की, जहां पर स्पर्मेटिड्स बन रहे थे, यानी कि वो मैच्योर स्पर्मेटोजोआ में, तो उस प्रोसेस को हम लोगों ने स्पर्मियोजेनेसिस बोला था। अगर समरी की बात करें, समरी मतलब गैमेटोजेनेसिस की बात हो रही है, यानी स्पर्मेटोजेनेसिस एंड oogenesis में, तो गैमेटोजेनेसिस बहुत ज़्यादा क्रूशियल होता है, इसमें दोनों आ रहा है, स्पर्मेटोजेनेसिस भी एंड oogenesis भी, दोनों क्रूशियल होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए, और ये इंश्योर करते हैं जेनेटिक डाइवर्सिटी को, ठीक है, और कंटिन्यूटी ऑफ स्पीशीज, ताकि जो है एक कंटिन्यूशन में उनके ऑफ स्प्रिंग बनते रहे और एक स्पीशीज आगे चलती रहे। जो स्पर्मेटोजेनेसिस है और oogenesis है, while both aimed at producing functional gamete, ये दोनों का एम क्या होता है, ये ऐसे प्रोड्यूस करें, ऐसे गैमेट्स को प्रोड्यूस करें जो फंक्शनल हो, have distinct process and regulatory mechanism suited to their role in male and female reproductive system. Understand करना होगा, this process provide insight into human development and reproductive health. ये रिप्रोडक्टिव हेल्थ को भी इंश्योर करता है, मतलब प्रोवाइड करता है, एंड ह्यूमन डेवलपमेंट को भी। I hope so ये आपको टॉपिक बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मेरी ईमेल आईडी दी हुई है, आप उसमें भी मुझे मैसेज कर सकते हैं, तो मैं इसको और अच्छे से और नए तरीके से समझाने की कोशिश करूँगी, ठीक है। और इसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, लाइक कर लेना, शेयर कर लेना और अपने फ्रेंड सर्कल में भी शेयर कर देना। Thank you so much and keep support me.